So hello guys, welcome back to a new video. Guys मुझे पता है अभी आप सबको बहुत डर लग रहा है और डर लगना भी चाहिए बिकॉज ये टाइम आपका लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है, बिकॉज यही डिसाइड करने वाला है कि आगे आप फ्यूचर में क्या करने वाले हो। इस टाइम सभी को घबराहट होता है, इवन जो टॉप रैंकर्स होते हैं ना JEE neet के, उनको भी बहुत घबराहट होता है। बट प्रॉब्लम तब आती है कि जब इसी घबराहट में बहुत सारे बच्चे बहुत बड़े बड़े प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं। जैसे कि वो Physics में बहुत हार्ड टॉपिक्स उठा लेते हैं और उन टॉपिक्स को पहले पढ़ने लग जाते हैं, जैसे रोटेशनल मोशन हो गया, मैग्नेटिज्म हो गया, ये सोच के कि ये पहले हार्ड टॉपिक्स कर लेते हैं बिकॉज इस टॉपिक्स को आगे करने का टाइम नहीं मिलेगा, जो कि बहुत गलत स्ट्रैटेजी है। रादर इस टाइम हमें इजी चैप्टर्स को पहले उठाना चाहिए जिससे हमारा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो और आगे जो बचा हुआ टाइम है, जो दो ढाई महीने तीन महीने है, उसको हम इफेक्टिवली यूटिलाइज कर सके। सो, आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा Physics के सारे के सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, और ये जो चैप्टर्स मैं बताऊंगा ये स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, जिसमें सबसे पहले स्टार्ट करूंगा इजी चैप्टर्स जो आप पहले करोगे, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, एक बेस बिल्डअप होगा, फिर मीडियम चैप्टर्स और फिर टफर चैप्टर्स। ये सारे चैप्टर्स को करने के लिए प्रॉपर लेक्चर्स का लिंक दूंगा। उसके साथ साथ चैप्टर्स होने के बाद, लेक्चर्स होने के बाद क्वेश्चंस कहाँ से लगाना है, कितना क्वेश्चंस एनफ होगा, अगर Physics में क्वेश्चन नहीं बनते तो क्या करना है, पीवाईक्यूज कितने ईयर्स का लगाना है, कितना एनफ होगा और कहाँ से लगाना है, फॉर्मूला शीट कहाँ से मिलेगा, क्या formula sheet, hand written formula sheet आपको दूंगा रिवीजन के लिए। बाकी सब कुछ डिटेल में इस वीडियो में बताया जाएगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले कमेंट कर देना कि I will score 99 percentile in physics या फिर व्हाटएवर जो आपको लगता है आपका पोटेंशियल है। बाकी वीडियो एंड तक देखना बिकॉज ये आपके लिए एक बहुत लाइफ चेंजिंग वीडियो। अब स्टार्ट करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट से, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन कौन से करने हैं और स्टेप बाय स्टेप कौन से चैप्टर्स करने हैं। ये सारे जो भी चैप्टर्स मैं बता रहा हूँ इससे एनटीए सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा है लास्ट के फोर फाइव इयर्स अगर हम कंपेयर करें तो। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं मस्ट डू चैप्टर्स, एक इजी कैटेगरी चैप्टर्स है जिससे आप अप्रॉक्स 50-60 मार्क्स तक मेक श्योर कर सकते हो इन चैप्टर्स से। तो देखो यार, इन चैप्टर्स में पहला चैप्टर जैसे आप photo electric effect, atoms, nuclei, ये चैप्टर्स देख सकते हो। सेकंड आता है heat and thermodynamics, third kinematics, फिर एनएलएम फ्रिक्शन, फिर work power energy, centre of mass, collision, current electricity, SHM। अब इन चैप्टर्स को करना कैसे है, सबसे पहले आपको मैकेनिक्स का चैप्टर्स उठाना है, जैसे काइनेमेटिक्स पहले उठा लिया, फिर एनएलएम किया, फिर फ्रिक्शन किया, फिर वर्क पावर एनर्जी आपने चैप्टर कर लिया, फिर सेंटर ऑफ मास कोलिजन कर लिया, उसके बाद आप करंट इलेक्ट्रिसिटी, एसएचएम और फिर ऊपर के फर्स्ट टू चैप्टर्स कर सकते हो। ये एक प्रॉपर सीक्वेंस है। सबसे पहले आप इलेवेंथ का बेस स्ट्रॉन्ग करोगे जो कि मैकेनिक्स का पोर्शन है, और फिर आप आगे के ट्वेल्व के चैप्टर्स करोगे। फिर नेक्स्ट आते हैं हम should be completed chapters, that is moderate level chapter, जिससे अप्रॉक्स ट्वेंटी थर्टी मार्क्स आप टारगेट कर सकते हो। ये थोड़ा टफर साइड में है। जैसे इसमें आगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, कैपेसिटेंस, जैसे आप करंट इलेक्ट्रिसिटी करते हो तो आप उसके बाद ये दो चैप्टर्स कर सकते हो। फिर ग्रेविटेशन हो गया, ईएमआई हो गया, एसी हो गया, वेव ऑप्टिक्स हो गया, वेव्स ऑन स्ट्रिंग और साउंड वेव्स हो गया, ये सारे चैप्टर्स आ गए शुड बी कंप्लीटेड पार्ट में। और फिर लास्ट आता है हमारा एम फॉर इट, ये सबसे टफर पोर्शन में से एक हो गया और अप्रॉक्स ट्वेंटी मार्क्स आप इससे टारगेट कर सकते हो, जिसमें हमारा आता है रे ऑप्टिक्स हो गया, रोटेशन हो गया, मैग्नेटिज्म मैटर हो गया, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड हो गया, सेमीकंडक्टर हो गया और वेव ऑप्टिक्स हो गया। तो यार देखो, इसमें जो फर्स्ट टू प्रायोरिटी लिस्ट में चैप्टर्स है ना, दैट इज इजी चैप्टर्स और मॉडरेट, वो तो करना जरूरी है और इस बचे हुए टाइम में आप इजीली अच्छे से कर सकते हो इन चैप्टर्स को।
बाकी जो एम फॉर इट है उस पर आप टाइम के अकॉर्डिंग देख सकते हो। अगर आपको टाइम परमिट करता है, अगर आपके पास टाइम बचता है अपार्ट फ्रॉम रिवीजन, तो आप डेफिनेटली इन चैप्टर्स को भी मूव ऑन कर सकते हो। अब आते हैं कि इन चैप्टर्स को कवर कहाँ से करना है, दैट इज लेक्चर्स कहाँ से करना है। अब देखो लेक्चर्स के लिए मैं दो कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स को बोलूंगा। पहला कैटेगरी जिसने पहले कभी कुछ नहीं पढ़ रखा, इलेवन ट्वेल्व का बेसिक फाउंडेशन भी नहीं है, तो आपको प्रॉपर लेक्चर्स देखने होंगे जो आपके कोचिंग के लेक्चर्स होंगे। और सेकंड कैटेगरी है कि आपने इलेवन ट्वेल्व का पढ़ रखा है, बेसिक फाउंडेशन है, थोड़ा बहुत आपको ब्रीफ चाहिए चैप्टर्स का JEE लेवल पे, तो आप वन शॉट कर सकते हो। वन शॉट कौन से करना है, इस पीडीएफ में मैंने सारे वन शॉट का लिंक प्रोवाइड कर दिया है, जो आप प्रेफर कर सकते हो Physics के लिए स्पेशली कौन से वन शॉट प्रेफर कर सकते हो, आपको सब यहाँ पे मिल जाएगा। अब वन शॉट करने के बाद बच्चों को बहुत कंफ्यूजन आता है कि भैया क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग कैसे करें, बिकॉज एक सेल्फ डाउट आता है कि यार वन शॉट एनफ है, क्योंकि क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग अगर हमसे क्वेश्चन नहीं बन रहे तो क्या मतलब वन शॉट करने का। तो देखो यार इसी के लिए मैंने मैथ्स का भी एक पीडीएफ बनाया था जिसमें बच्चे बहुत तारीफ किए थे। अब सिमिलरली Physics का भी एक पीडीएफ बना दिया है जिसमें सारे के सारे चैप्टर्स के आपको पूरा का पूरा सॉल्व एग्जाम्पल्स मिलेगा टॉपिक वाइज, सारे के सारे Physics के चैप्टर्स का ऐसे, अ, पीडीएफ बना हुआ है जिसमें आपको सारे के सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स है। अब जो भी चैप्टर आप करते हो लेक्चर्स करने के बाद ये सॉल्व एग्जाम्पल करना है। जैसे ही आप सॉल्व एग्जाम्पल कर लेते हो तो आपको समझ में आ जाता है कि किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या अप्रोच होगा। तो ये पीडीएफ कंप्लीट करना है। ये पीडीएफ का भी लिंक आपको इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, Physics का पीडीएफ है ये कंप्लीट, जिसमें आपको इसका भी लिंक मिल जाएगा। अब जैसे ही हमारा सॉल्व एग्जाम्पल हो जाता है उसके बाद हमें करना होता है आइदर डीपीपीज या फिर मॉड्यूल्स। बच्चे बोलेंगे कि भैया डायरेक्ट पीवाईक्यूज से हो जाएगा, बट देखो यार पीवाईक्यूज से अच्छा मैं बोलूंगा थोड़ा बहुत प्रैक्टिस नीडेड है अगर आप कोई भी चैप्टर को अच्छे से करना चाहते हो। तो मैं बोलूंगा मैं डीपीपीज प्रोवाइड कर रहा हूं आपको एक अच्छे कोचिंग इंस्टीट्यूट का, उस डीपीपीज को कंप्लीट कर लेना तो आपका चैप्टर का जो स्ट्रेंथ है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। अब ये जो डीपीपीज है ये भी आपको इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। हर चैप्टर के 10 से 15 डीपीपीज है, बट मैं बोलूंगा 3 से 4 डीपीपीज कर लो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस के, तो वो भी एनफ है। अब डीपीपीज करने के बाद आता है एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, फाइनल सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पीवाईक्यूज। तो पीवाईक्यूज लास्ट 3-4 इयर्स के आप अच्छे से कर लेना। पीवाईक्यूज भी मैंने इस पीडीएफ पे प्रोवाइड कर दिया, सारे के सारे जो P, अ, पीवाईक्यूज है JEE Mains के, Physics specially, maths, physics, chemistry सबके मैंने प्रोवाइड कर दिया, आप इस, अ, इससे पीडीएफ से डाउनलोड कर सकते हैं।
अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट में, मॉक टेस्ट में। मॉक टेस्ट के लिए स्टूडेंट ये सोचते हैं कि जब सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मॉक टेस्ट देंगे, जो कि बहुत गलत स्ट्रैटेजी है। रैदर मॉक टेस्ट कैसे देना वो मैं इस बुक के थ्रू समझाता हूँ, ओसवाल बुक के थ्रू, जिसमें 10 मॉक पेपर्स दिए हुए जो कि कंप्लीट न्यू सिलेबस में बेस्ड है। अब इसका जब मैंने मॉक पेपर 1 खोला, इसमें आपको दिखाई दे रहा होगा Physics का, केमिस्ट्री का, मैथ्स का पेपर, तो आपको केवल वही क्वेश्चन करना है जिसका आपने चैप्टर्स पढ़ रखा है, और टोटल मार्क्स आपका 300 नहीं होगा, रैदर उतना होगा जितने चैप्टर्स आपने यहाँ पे कर रखा है। उसके बेसिस में आप मॉक टेस्ट देते रहोगे और इस मॉक टेस्ट में आपको दिखेगा कंप्लीट सॉल्यूशन दिया हुआ है इस बुक में, तो उससे क्या होगा, आप अपने एनालिसिस कर सकते हो और अपने मिस्टेक्स पे वर्क कर सकते हो। बाकी इस बुक में आपको 1000 प्लस क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए, माइंड मैप्स मिलेगा, निमोनिक्स मिलेगा, अपेंडिक्स मिलेगा जो कि आप क्यूआर कोड से स्कैन करके ले सकते हो। उसके साथ साथ लास्ट 5 ईयर्स का चैप्टर वाइज ट्रेंड एनालिसिस है। बाकी ये बुक अभी मैं इसलिए रेफर कर रहा हूँ क्योंकि ओसवाल बुक में अभी 40% डिस्काउंट चल रहा है, तो ये बहुत कम प्राइस में मिल जाएगा। बाकी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया इसका।
अब फाइनली बात करते हैं रिवीजन के ऊपर। रिवीजन देखो यार आपके प्रिपरेशन का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं यही बोलूँगा कि आपको क्वांटिटी में फोकस नहीं करना है, क्वालिटी में फोकस करना है। जितना कर रहे हो अच्छे से करके जाओ। तो जो भी चैप्टर्स आप पढ़ रहे हो उसको अच्छे से रिवाइज करना है। रिवीजन के लिए मेनली जो क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग के थ्रू रिवीजन करना, जो भी आप पास्ट क्वेश्चंस कर चुके हो या फिर कुछ फ्रेश क्वेश्चंस लेके, पीवाईक्यूज जिसमें सबसे ज़्यादा नीडेड पोर्शन है, और फाइनली एक फार्मूला शीट रखो अपने पास। मैंने हैंड रिटन फार्मूला शीट आपके लिए बनाई है जिसमें आपको Physics के सारे के सारे चैप्टर्स के हैंड रिटन फार्मूलाज है जो कि इंपॉर्टेंट है आपकी JEE mains point of view. वो फार्मूला शीट आप डाउनलोड कर सकते हो जिससे आप रिवाइज कर सकते हो।
बाकी गाइज ये जो पीडीएफ है Physics की, ये आप Whatsapp channel और Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ गाइज, मैंने आपको इतनी चीज़ें प्रोवाइड की है तो रिटर्न में यार थोड़ी सी चीज़ चाहिए मेरे को। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो सो that इसमें जल्दी से 500 लाइक्स हो जाए। उसके बाद मैं ये पीडीएफ अपलोड कर दूंगा दोनों Telegram और Whatsapp channel पे।
सब एक फाइनल मैसेज आएगा सभी स्टूडेंट के लिए। तो देखो यार, ये जो बचा हुआ टाइम है इसको इफेक्टिवली यूटिलाइज करो, ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट मत हो ये सोचते हुए कि टाइम कम है, चीज़ें नहीं हो पाएगी। बट जो भी मैंने बताया उसको फॉलो करो। अगर आप सिंसियरली अगर इसको फॉलो करते हो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकते हो। स्टिल आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है, अगर ऐसा लग रहा है कि नहीं हो सकता है, तो आप मेरा पर्सनल मेंटरशिप भी ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से जाके आप ले सकते हो अगर आपको पर्सनली मेरे से कनेक्ट होना है। बाकी और कुछ कोई भी कॉमन प्रॉब्लम है या कुछ भी, अगर आपको कोई अलग वीडियो चाहिए, जैसे आपको केमिस्ट्री पे ऐसे ही वीडियो चाहिए, कुछ भी चाहिए नीडेड है, तो कमेंट में बता देना, because I will reply each and every comment. So that's it for this video, thanks for watching.